And warm welcome this channel Dr S K Singh. कैसे हैं आप सब? तो मैं आ, आपको बता दूं कि मैं Unacademy पे हर दिन प्रतिदिन हंड्रेड परसेंट एक फ्री कोर्स चलाता हूं जिसका नाम है रिवीजन सीरीज़, और जिसका समय रहता है सुबह नौ बजे और शाम को आठ बजे। आ, आप Unacademy पे आ सकते हैं और मेरा ये इनवाइट कोड है Dr S K Singh, उस Dr S K Singh का कोड लगा के और फ्री में भी आप बहुत सारा चीज़ कर सकते हैं। फ्री में भी डॉक्टर बना जा सकता है, अब ये पॉसिबल है और ये मैं करके दिखा चुका हूँ और इस बार भी दिखाएंगे। तो आप Unacademy पे प्रतिदिन सुबह नौ बजे और शाम को आठ बजे बिल्कुल आ सकते हैं और बहुत ही मज़ा आ जाएगा और बहुत ही मज़ा आ जाएगा। आप आ सकते हैं, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे <clears throat> अपने Circulatory System में, जहाँ पे हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, आ, लास्ट क्लास में हमने डिस्कस कर लिया था ब्लड वगैरह के बारे में। यहाँ से आज हम शुरुआत करेंगे ह्यूमन Circulatory System, राइट। कैसे हो आप सब? All good? देखते हैं कौन-कौन क्लास में अवेलेबल है। आपको पता होना चाहिए कि हर दिन इस क्या इस चैनल पे लाइव क्लासेस चलती रहती है, जिसका समय रहता है साढ़े पाँच बजे। Hello Vishal, hello Neha, hello Simran, Varsha, Moni Mishra. Like ठोको बेटा, जल्दी जल्दी फटाफट लाइक कर दो इस चैनल को, यस, और इस वीडियो को भी लाइक करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो अगर आप नए हो तो। हेलो सनोली, विशाल, काव्या, वर्षा, सलीम, प्रज्ञा त्रिपाठी, विशाल, यस, फटाफट जुड़ते जा रहे हैं लोग। चलिए, Akshita, Sonu Gehlot, Salim, Shirley, Kavya, secret and motivationally speech and Akshita Jain, आप काफ़ी रेगुलर हैं। सोनू गहलोत जी, काव्या, सलूनू, शर शर्ले, प्रज्ञा, यस। चलिए, तो ह्यूमन Circulatory System करेंगे। जैसे कि आपको लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था कि बहुत सारे Circulatory System हैं, यहाँ पे ह्यूमन Circulatory System पे फोकस करेंगे। तो ह्यूमन Circulatory System आपको समझ में आना चाहिए कि ह्यूमन Circulatory System को पूरी ब्रॉडली कैसे हम डिवाइड करते हैं। आइए मैं इससे रूबरू आपसे कराता हूँ ब्रॉडली कैसे डिवाइड करते हैं। तो human circulatory system they consist of the blood vascular system and the lymphatic system. ठीक है, कुछ पोर्शन आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा बट uh, थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा क्योंकि कोरोना की वजह से मेरा ऑफिस बंद है, इसलिए स्मार्ट बोर्ड पे बहुत ही कम बार जो है रोनित जी बंसल जी। तो ब्लड वैस्कुलर सिस्टम में क्या क्या चीज़ें आती हैं ध्यान दीजिएगा। तो blood vascular system they consist of the blood vascular system they consist of Heart and blood, right, heart and blood. अब ब्लड में दो चीज़ें होती हैं, या तो प्लाज्मा होगा या फॉर्म्ड एलिमेंट होगा, मतलब ये दोनों ही, या तो नहीं, या प्लाज्मा और फॉर्म्ड एलिमेंट से ये पूरा का पूरा हमारा ब्लड बना रहता है, राइट। <clears throat> और ब्लड में सबसे ज़्यादा प्लाज्मा होता है, 55% प्लाज्मा ही होता है। फॉर्म्ड एलिमेंट में हमारा आता है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट। मतलब इस टेबल, इस चमत्कारी टेबल के माध्यम से आप बहुत सारा चीज़ एक ही बार में जान सकते हो, बहुत सारी चीज़ एक ही बार में जान सकते हो। डब्ल्यूबीसी के दो बेसिकली टाइप होते हैं, one is called granulocytes and other is called agranulocytes. अब इसका मतलब क्या होता है कि अगर मान लीजिए ये डब्ल्यूबीसी है तो अगर इसके पूरे साइटोप्लाज्म में छोटे छोटे ग्रेन्स हो, छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स हो, साइटोप्लाज्म में छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स हो, तो उसको जो है हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रेनुलोसाइट्स बोलते हैं, उसको हम ग्रेनुलोसाइट बोलते हैं, right, they are called granulocytes. और अगर ना हो तो ए ग्रेनुलोसाइट्स। तो granulocytes consist of the neutrophil, eosinophil and basophil, जिसके अंदर ये छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स ना हो, they are called agranulocytes, they consist of the lymphocytes and monocytes. पूरे डब्ल्यूबीसी को याद करने का तरीका क्या है? Never let monkey monkey eat banana, eat banana. ऐसा हमें कभी नहीं मानना चाहिए कि मंकी बनाना नहीं खाता है, मंकी बिल्कुल बनाना खाएगा, ठीक है, मंकी बनाना खाएगा। N for neutrophil, L for L for lymphocytes, M for monocytes, E for eosinophil and B for basophil, right. इससे आप आराम से याद कर सकते हैं। अब लिम्फोसाइट के भी दो फर्दर कैटेगरी होती हैं, one is called B lymphocyte and other is called T lymphocyte. इसके बारे में बहुत ही डिटेल मैं आप सबको बताऊंगा। तो पूरे ब्लड वास्कुलर सिस्टम में हार्ट, ब्लड और ब्लड वेसल्स होते हैं। हार्ट के बारे में हम सेपरेटली डिस्कस करेंगे, ब्लड के बारे में थोड़ा बहुत हमने डिस्कस कर लिया। अब ब्लड वेसल्स के अंदर तीन चीज़ें होती हैं, आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज, ठीक है जी। Artery, veins and capillary. Artery का मतलब होता है कि ये सप्लाई करती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। वेन्स का मतलब क्या होता है कि ये डीऑक्सीजनेटेड को हार्ट तक लेके जाएगी। और कैपिलरीज बहुत छोटे होती हैं, जहाँ पे आर्टरी नहीं पहुँच पाते हैं वहाँ पे कैपिलरी पहुँच पाते हैं, ठीक है। तो capillary is very I mean very small, very small, और जहाँ जहाँ नहीं पहुँच पाती है वहाँ पे, मतलब आर्टरीज जहाँ पे सर्कुलेशन नहीं हो पाता है वहाँ पे पहुँच जाती है, राइट। यहाँ पे लिम्फेटिक में देखेंगे तो लिम्फ, लिम्फेटिक वेसल्स और लिम्फ नोड, इसके बारे में पूरा हम विस्तृत जानकारी हासिल करेंगे अभी थोड़ी देर में। यस, जीतू प्रसाद जी, अक्षता जैन, सुरभि जी, यस, फोकस मारो बेटा पढ़ाई पे और सब लाइक ठोको बेटा। यहाँ हंड्रेड से भी ज़्यादा लोग देख रहे हैं और लाइक कम आ रहा है। अबे लाइक ठोको नहीं तो हम ठोकेंगे, लाइक ठोको शाबाश।
और आपस में बतियाओ ना। अब हम डिटेल में ब्लड के बारे में पढ़ेंगे कि ब्लड होता क्या है। आप देख पा रहे हैं ब्लड, तो ब्लड जो होता है ब्लड वेसल्स के अंदर मूव करता है। और आप ये नीचे देख रहे हैं, ये आ, कुछ ऐसा लग रहा है जो हम लोग सुबह नाश्ते में खाते हैं, पता नहीं उसका नाम क्या है, जो दूध में रख के खाते हैं, नाम मैं भूल गया हूँ, ठीक है। तो कुछ ऐसा हो लग रहा है। तो ये एक्चुअली सारे आर बी सीज हैं, they are called R B Cs. तो what is the composition of blood? Blood के क्या कॉम्पोजिशन है? ब्लड के कॉम्पोजिशन दो हैं, कौन कौन से? एक प्लाज्मा हो सकता है, एक फॉर्म्ड एलिमेंट हो सकते हैं। प्लाज्मा सबसे ज़्यादा होता है, प्लाज्मा सबसे ज़्यादा होता है, जो मेरे फोटो से छिप गया है मैं यहाँ लिख दूंगा। प्लाज्मा सबसे ज़्यादा होता है, करीब 55% होता है, जो स्ट्रॉ कलर का होता है, स्लाइटली अल्कलीन होता है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि प्लाज्मा जो होता है स्लाइटली अल्कलीन होता है, right. Cornflakes, very good, cornflakes क्या है भाई साहब, चमत्कारी हो तुम लोग। कॉर्नफ्लेक्स, यस। पीएच 7.4 होता है and they form a fluid matrix. जो मेरे फोटो के वजह से नहीं दिखाई दे रहा है, मैं यहाँ पे इसके ऊपर लिख देता हूँ। फॉर्म्ड एलिमेंट 45% होते हैं total and they include the RBC, WBC and platelet. RBC, WBC and platelet, RBC, WBC and platelet. Form elements are form by the RBC, WBC and platelet, right. समझ पा रहे हैं आप सब? यस, एसएस सर आप नहीं सुनते हैं। अरे बेटा हम सब सुनते हैं, ठीक है। अगर हम सुनने लगे तो पढ़ा नहीं पाएंगे, ठीक है, तो हम सब सुनते हैं। देखिए मेरा फोकस ये रहता है कि यहाँ पे हम साढ़े पाँच बजे डेली, साढ़े पाँच बजे डेली आके, है ना, साढ़े पाँच बजे डेली आके क्या कंप्लीट कर लें, three D visualisation, three D visualisation सीख पाएँ, जिससे आपको थोड़ा और कंसेप्ट को समझने में और आसानी हो जाए, है ना, और बेहतर तरीके से समझना आसानी हो जाए। और आपको पता है कि अनअकैडमी पे प्रतिदिन, अनअकैडमी पे रोज़ाना मेरी क्लास होती है सुबह नौ बजे और शाम को आठ बजे। यहाँ पे मैं हैंड रिटन नोट से पढ़ाता हूँ, हैंड रिटन नोट से पढ़ाता हूँ, तो वहाँ पे आपको और मतलब बहुत मज़ा आ जाएगा। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन जो है सोने पे सुहागा हो जाएगा। अब आइए इसके फंक्शंस के बारे में समझते हैं। और ये पूरा जो है आया हुआ क्वेश्चन है, आता है क्वेश्चन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो there is a constituent of plasma, मतलब कि प्लाज्मा के कौन कौन से प्रकार हैं, टाइप हैं, और इस प्लाज्मा के टाइप जो है, प्लाज्मा के जो टाइप हैं, प्लाज्मा के जो टाइप हैं, आ, उनके फंक्शंस क्या हैं, राइट, उनके फंक्शन क्या है, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले पानी के बारे में बात करेंगे। तो प्लाज्मा में करीब 90 से 92% पानी होता है, अगर आप पानी, जैसे किसी के किसी को चोट लगता है तो हम बहुत सारा ब्लड लॉस होता है, तो बहुत लास्ट में जब हीमोग्लोबिन का काउंट अगर सात आठ हो तो तभी हम ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं। अदरवाइज़ हम नॉर्मल सलाइन, नॉर्मल ड्रिप चढ़ाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उसमें पानी है और वेन के अंदर पानी जाएगा, है ना, ब्लड वास्कुलर के अंदर पानी जाएगा तो ऑब्वियस है हमारा ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाएगा। ब्लड वॉल्यूम बढ़ेगा तो बीपी मेंटेन हो जाएगा, हम पेशेंट को बचा सकते हैं। यही कंसेप्ट है कि जब भी आ, कोई सीरियस पेशेंट होता है तो उसको हम ड्रिप से ही शुरुआत करते हैं। आप शायद इस बात को नहीं जानते होंगे कि अरे ड्रिप क्यों लगाया जाता है, तो ड्रिप का आपने फंक्शन समझ लिया होगा, राइट। ट्वेल्थ का भी पैरेलल अब हम चलाएंगे। भारतीय बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, आ, बिल्कुल बहुत सारा आ, वो आ रहा है। अरे Utkarsh ji thank you so much. <clears throat> Utkarsh Raj poppy plant, बेटा तुम प्लस वाले हो। ट्वेल्थ का भी बिल्कुल शुरू करेंगे। आ, अब हम पूरी स्टडी को देखिए, मैंने आप सबके लिए दो तीन चीज़ें की है। पहला चीज़ ये है कि आपको अच्छे से NEET को क्रैक करने के लिए हमेशा मोटिवेट रहना बहुत ज़रूरी है, है ना, हमेशा मोटिवेट रहना बहुत ज़रूरी है। तो इस मोटिवेशन के लिए मैंने NEET निश्चय चैनल शुरुआत किया है, है ना। NEET निश्चय, NEET हिंदी में लिखने नहीं आता, निश्चय, NEET निश्चय चैनल शुरुआत किया है। NEET निश्चय मतलब NEET में निश्चित सफलता, तो वहाँ पे आप मोटिवेट रह सकते हैं। इस चैनल को हम पढ़ाई से ओरिएंटेड करेंगे, जिसमें हम बहुत सारे ऑथेंटिक कंटेंट, मतलब मज़ा आ जाएगा। मतलब अगर आप इन दोनों चैनल के साथ हो गए तो बायो में 360 आउट ऑफ 360 आना अब दूर नहीं है, इतना अब आ, होगा, बहुत ही मज़ा आएगा, ठीक है, बहुत ही मज़ा आएगा। तो हम पैरेलली कुछ और भी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें करेंगे, ठीक है। ये हमारा ह्यूमन फिजियोलॉजी का सीरीज़ चलता रहेगा, इसके साथ कुछ और, फिर कुछ और, मतलब कुछ चलता रहेगा, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें चलती रहेंगी। मतलब जो है जो है आपको ये समझ लेना है कि साढ़े पाँच बजे आके आप बहुत सारे चीज़ों को अच्छे से देख सकते हैं ना, साढ़े पाँच बजे आके बहुत सारी चीज़ों को अच्छे से देख सकते हैं, राइट। चलिए, तो वाटर करीब 90 से 92% रहता है, ठीक है। वाटर करीब कितने परसेंट रहता है? करीब 90 से 92% रहता है, राइट। उत्कर्ष जी रहने दीजिए। वाटर जो होता है करीब नब्बे से 92% होता है। The functions are solvent, transport vitamins, hormone, enzyme, nutrient etcetera, है ना। लाइक ठोको बेटा, लाइक ठोको, लाइक ठोको, ठीक है। बीस रुपये का बेचारा दान कर रहा है, कोई बात नहीं, आपको दान की ज़रूरत नहीं है बेटा, मैं समझ सकता हूँ बहुत प्यार करते हो आप सब, तो कोई बात नहीं, पैसा रखिए आप, पैसे की ज़रूरत नहीं है मुझे, आपका प्यार की, आपके प्यार की ज़रूरत है मुझे, ठीक है।
सो, पानी जो है 90 से 92% होता है, सॉल्वेंट होता है। They are transport vitamins, vitamins को ट्रांसपोर्ट करने में मदद करेगा, हार्मोन को ट्रांसपोर्ट करेगा, राइट, और न्यूट्रिएंट को ट्रांसपोर्ट करेगा, है ना, न्यूट्रिएंट को ट्रांसपोर्ट करेगा। दूसरा प्लाज्मा प्रोटीन। प्लाज्मा प्रोटीन का याद करने का तरीका मैंने बहुत बार बताया है आप सबको, अगर आप रेगुलर होंगे तो शायद इस बात से ताल्लुक़ रखते होंगे। प्लाज्मा प्रोटीन का बताने का तरीका बताया था, बताओ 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 बेटा। प्लाज्मा प्रोटीन आओ जी, आओ जी, अब तो नया बदल गया था ना, बताओ क्या चीज़ बदल गया है। आओ जी फ्रूटी, फ्रूटी पियो, आओ जी फ्रूटी पियो। ए मतलब एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन, राइट। जी मतलब ग्लोब्यूमिन, एफ मतलब फाइब्रोजन एंड पी मतलब प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन, राइट। तो ये मैंने सिखाया था आप सबको, राइट, और आप जानते भी हैं इसके बारे में। आइए आगे हम बढ़ते हैं, तो अलग-अलग प्लाज्मा प्रोटीन के बारे में चलते हैं। तो फाइब्रिनोजन द ब्लड कोगुलेशन में मदद करेगा, अगर हमें चोट लग जाती है या कुछ हो जाता है, ठीक है, तो उसे ब्लड को क्लॉट करने में मदद करेगा। ग्लोबुलिन के बारे में बात करें अगर, तो they are antibodies, they act as antibodies for the defence of the body, defence के लिए जाना जाता है। और एल्बुमिन के अगर हम बारे में बात करें तो osmotic balance, regulation of blood pressure, osmotic balance and regulation of blood pressure, right. तो रेगुलेशन ऑफ ब्लड प्रेशर के वजह से ऐसा होता है, राइट। तो ये जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और आपको याद करना है। दूसरा चीज़ अगर हम बात करें, glucose, amino acids, lipids and cholesterol, ये भी हमारे प्लाज्मा के पार्ट होते हैं। ये भी हमारे क्या होते हैं, प्लाज्मा के पार्ट होते हैं। Glucose, amino acid, lipids and cholesterol for the energy production and growth, for the energy production and growth, energy production और ग्रोथ के लिए जाने जाते हैं। इनऑर्गेनिक की बात करें अगर हम, इनऑर्गेनिक में sodium, potassium, magnesium, chlorine, bicarbonate ion, calcium, ये भी ऑस्मोसिस को रेगुलेट करते हैं। They are important for the regulation of osmosis, osmosis को रेगुलेट करते हैं, ठीक है। तो they are important for the regulation of osmosis, osmosis को रेगुलेशन में इनका बहुत बड़ा रोल रहता है, ठीक है। तो they are important for the, they are important for the regulation of osmosis. And gases, gases बहुत सारे गैसेस भी होती हैं जो कि फॉर द ट्रांसपोर्टेशन के लिए किया जाता है। अब थोड़ा और डिटेल में जाके स्टडी करते हैं, ध्यान दीजिएगा, है ना, पूरा डिटेल में जाके और स्टडी करते हैं। तो पूरे फॉर्म्ड एलिमेंट को तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं। आपको पता है, एक को हम कहते हैं आरबीसी, एक को कहते हैं हम आरबीसी, दूसरे को कहते हैं हम प्लेटलेट, और तीसरे को कहते हैं हम डब्ल्यूबीसी। तो one is called RBC, WBC and platelet. ये पूरा का पूरा जो है हमारा फॉर्म्ड एलिमेंट है। This RBC is also called erythrocyte, erythrocytes, right. WBC is called leucocyte. Leuco का मतलब होता है वाइट, राइट। ल्यूको का मतलब होता है टिंग टोंग टिंग टोंग, क्या चल रहा है बेटा, ठीक है। हाँ, ल्यूको का मतलब होता है white and platelet thrombocytes, thrombocytes. आज 9 बजे इंस्टा लाइव रहेगा, ठीक है। एक दिन हम NEET निश्चय पे लाइव आते हैं, एक दिन NEET निश्चय पे लाइव एट 9 PM और एक दिन insta live, insta live at 9 PM। तो ऐसे कर लेते हैं हम। एम डब्ल्यू एफ, कल मंडे था, एम डब्ल्यू एफ NEET निश्चय पे live, T T S insta live. तो आज इंस्टा लाइव रहेगा आप सबके लिए, तो आप सब मेरे से डायरेक्ट बात कर सकते हैं इंस्टा पे। प्लेटलेट थ्रोम्बोसाइट कहते हैं। तो आप इस डायग्राम में, मेरे फ़ोटो की वजह से डायग्राम नहीं दिखाई दे रहा होगा, बट इस डायग्राम में देख सकते हैं, आगे हम दिखाएंगे आपको ऐसे डायग्राम। ये देखिए, अब हम आरबीसी के बारे में बात करते हैं, आरबीसी के बारे में बात करते हैं, ठीक है, आरबीसी के बारे में बात करते हैं। तो RBC is what, erythrocytes. Colour के बारे में बात करें तो ये लाल होता है। लाल इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर हीमोग्लोबिन होता है। लाल इसलिए होता है इसके अंदर हीमोग्लोबिन होता है। लाइफ स्पैन 120 दिन तक ही रहता है। अब इतना फिक्स लाइफ स्पैन कैसे है ना, हमारे यहाँ तो नहीं होता है। हमारे यहाँ तो है ना कभी पहले ही लुढ़क जाते हैं, कभी आ, मतलब कि आ, कभी पहले ही लुढ़क जाते हैं, कभी बाद में लुढ़क जाते हैं, पता नहीं चल पाता है, ठीक है। तो इसलिए लाइफ हंड्रेड डेज होता है कि आफ्टर द हंड्रेड डेज ये स्प्लिन के अंदर घुस जाते हैं, मतलब स्प्लिन में तो घूमते रहते हैं, स्प्लिनिक सर्कुलेशन में चले जाते हैं। और स्प्लिनिक सर्कुलेशन में जैसे ही ये जाते हैं तो इनके ऊपर ड्यूमास मेम्ब्रेन होता है, ड्यूमास मेम्ब्रेन, जो कि इनको फ्लेक्सिबल बनाता है। The flexibility is provided by the Dumas membrane. और हंड्रेड डेज बाद इनकी फ्लेक्सिबिलिटी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, ख़राब हो जाती है। अगर इनकी फ्लेक्सिबिलिटी ख़त्म हो गई तो स्प्लेनिक ब्लड वेसल्स होते हैं, काफ़ी नैरो रहते हैं, वहीं पे इंटेंगल हो जाएंगे, फंस जाएंगे।
अगर स्प्लीनिक, स्प्लीन के अंदर ये फंस जाएंगे तो स्प्लीनिक मैक्रोफेज को लगेगा, स्प्लीनिक मैक्रोफेजेस जो अपने से बड़े चीज़ों को खाते हैं, स्प्लीनिक मैक्रोफेजेस को लगेगा कि भाई कोई ना कोई आया है और चुपचाप जो है, अर्पणा कुमारी जी, कोई ना कोई आया है और चुपचाप बैठा हुआ है, तो ये टप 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 खा जाएगा, एकदम टप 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 खा जाएगा। जैसे मान लो कि दोपहर के टाइम में मम्मी सो जाती हैं, घर के सारे सदस्य थोड़े आराम करते हैं और तुमको मौका मिल जाता है किचन में जाने का, फ्रिज में जाने का, बस शुरू हो जाते हो। वहाँ किचन खोला, कुछ तुम्हारे पसंदीदा चीज़ मिला, टप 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 खींच गए। ऐसे ही मैक्रोफेज टप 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 खींच जाएगा इसको, आरबीसी को खींच लिया तो 120 दिन बाद अपने प्राण को त्याग देता है स्प्लीन के अंदर। काउंट इसका पाँच से पाँच मिलियन पर क्यूबिक मिलीमीटर होता है और they are form in the red bone marrow. This is a primary site, this is a primary site. और इससे काफ़ी बार क्वेश्चन आया है, जितना बार क्वेश्चन पूछा जाए उतना बार कम है, काफ़ी बार क्वेश्चन आया है, राइट। तो क्वेश्चन आया है कि the erythrocytes, erythropoiesis, they are called erythropoiesis. Erythropoiesis, that is the formation of RBCs and the primary site, अगर हम प्राइमरी साइट के बारे में बात करें, the primary site is called red bone marrow, red bone marrow. ये क्वेश्चन आया हुआ है, आएगा, आता रहेगा, ठीक है। Red bone marrow, this red bone marrow is found in the longer bone, longer bone inside our body, like the femur, like the femur, tibia, femur, tibia, ribs, है ना, बहुत सारे जो है अलग अलग बोन में मिल सकता है, राइट। कुछ सेकेंडरी साइट्स होते हैं। सेकेंडरी साइट अगर प्राइमरी साइट में ना बने या प्रोडक्शन कम है तो there is a secondary sites. और इस सेकेंडरी साइट में सबसे प्रमुख है किडनी, सबसे प्रमुख है किडनी। एक क्वेश्चन आया है, करीब 85% एराइथ्रोपोइसिस यहाँ होता है। और ड्यूरिंग द एम्ब्रियोनिक कंडीशन या आ, कुछ कंडीशन में लिवर में भी सिंथेसाइज होता है जो कि 15% रहता है। इसको ज़रूर याद रखिएगा और इससे हमेशा क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं, इसको ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। स्ट्रक्चर की बात करें तो बाइकनकेव होते हैं, बाइकनकेव होते हैं एंड uh, इनमें न्यूक्लियस नहीं होता है। तो न्यूक्लियस नहीं होता है, इसका मतलब क्या हुआ कि जब आरबीसी बनते हैं, जब आरबीसी बनते हैं, जब आरबीसी बनते हैं तो क्या होता है कि इसमें न्यूक्लियस होता है। आपको आरबीसी बनने का थोड़ा सा आ, मतलब कि बताता हूँ। आरबीसी के बनने की प्रक्रिया को इराइथ्रोपोइसिस कहते हैं और ये रेड बोन मैरो के अंदर होता है, रेड बोन मैरो के अंदर होता है। अब होता क्या है कि जब ये बनता है तो एक प्रिमिटिव सेल होता है, एक प्रिमिटिव सेल होता है। प्रिमिटिव सेल का मतलब कि पुराना सेल है। जैसे हम कहीं गांव जाते हैं तो आपके मम्मी पापा कहते हैं कि हमारे यह पूर्वजों की ज़मीन है, ये पूर्वजों का घर है, ऐसे ही पूर्वज सेल होते हैं, they are called primitive cell and this name is called pleuro pluripotent stem cell, pluripotent stem cell. And this pluripotent stem cells are responsible for the production of all the type of uh, uh, cell like uh, WBC, RBC and platelet, right? हम खासकर आरबीसी के बारे में बात करेंगे तो ये प्लूरोपोटेंट स्टेम सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है and this pluripotent stem cell is converted into the early early normoblast cell, early normoblast cell, early normoblast cell. और उसमें भी आप देखेंगे अर्ली नॉर्मोब्लास्ट सेल में तो आपको न्यूक्लियस दिखाई देगा। This early normoblast cell is converted into the intermediate intermediate normoblast cell, intermediate normoblast cell, है ना, intermediate normoblast cell and intermediate में भी न्यूक्लियस थोड़ा पेरिफेरी पे आ जाएगा and they convert into the late, they convert into the late and फिर वो रेटिकुलोसाइट स्टेज में जाते हैं। रेटिकुलोसाइट स्टेज में क्या होता है कि न्यूक्लियस बिल्कुल डिसअपियर हो जाता है। यहाँ पे न्यूक्लियस यहाँ पे है, न्यूक्लियस अब बाहर निकल जाता है, टोटली ये बाहर निकल जाता है and this reticulocyte stage is further converted into the erythro erythrocyte erythrocytes erythrocyte stage, right, erythrocyte stage that is called RBC. तो आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट हो जाता है क्योंकि रेटिकुलोसाइट सेल के अंदर ही न्यूक्लियस नहीं होता है, यहीं पे न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है, तो यहीं से ही कन्वर्जन ख़त्म हो जाता है, यहीं से कन्वर्जन क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। AIIMS में क्वेश्चन आया था कि at what stage the nucleus is disappear, तो that is called reticulocyte stage, reticulocyte stage. इसलिए द मैच्योर मैच्योर जो मैच्योर हमारे आरबीसी होते हैं, the mature RBC, mature RBC do not have a nucleus, they are called anucleate stage, anucleate stage, right, anucleate stage माना जाता है, न्यूक्लियस नहीं होता है, राइट। आई होप कि आप समझ पा रहे हैं। This is actually the short form of erythropoiesis, this is the short form of erythropoiesis, right. हालांकि बहुत और भी बड़ा टर्म है तो शॉर्ट फॉर्म होता है। Function is important, there is function is transportation of CO2 and transportation of oxygen, right. तो आज के लिए इतना ही रहते हैं, रहने देते हैं। कल हम फिर से आपसे मुलाकात करेंगे साढ़े पाँच बजे, जहाँ पे हम अलग अलग सेल के बारे में डिस्कस करेंगे, जानेंगे, सीखेंगे, समझेंगे, अलग अलग सेल के बारे में और जानेंगे साढ़े पाँच बजे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर पुराने हैं तो बेटा लाइक ठोक के जाना, ठीक है। अनअकैडमी पे आज मिलते हैं नौ बजे, सॉरी आठ बजे, जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आज हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे वहाँ पे, तो वहाँ पे आ सकते हैं। Thank you so much all of you. ख्याल रखिएगा अपना और खुश रहिएगा, ठीक है। ख्याल रखिए और खुश भी रहिए, राइट। <clears throat> Thank you.